हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज की सेशन में। आज हम बात करेंगे जिन विद्यार्थियों को भी Exam Fee पे करने में प्रॉब्लम आ रही है तो वो क्यों आ रहा है, क्योंकि जो मैसेजेज मेरे पास आ रहे हैं उसमें ये पिक्चर जरूर कॉमन है कि सर इस तरह की प्रॉब्लम आ रहा है, you are not eligible to pay exam fee और हम अप्रैल 2024 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं, है ना, इस तरह की चीज़ें आ रही है। तो इसमें हम बात करेंगे कि जो प्रॉब्लम आ रही है वो किन विद्यार्थियों के साथ आ रही है, और मतलब जितने विद्यार्थी हैं, एक विद्यार्थी थोड़ी ना, एक तो कंपार्टमेंट वाला भी है और एक नया विद्यार्थी भी है, दोनों की मुझे बात करनी पड़ेगी। तो सारी बातें इसमें हम करेंगे नो डाउट, लेकिन आ, मुझे एक शिकायत रहती है आप लोगों से कि जब आप लोग आ, हमारे कंटेंट को देखते हैं तो कंटेंट देखने के बाद चैनल को उस हिसाब से सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो हमें इस बात का दुख होता है कि अभी हमारे अंदर ऐसी क्या चीज़ें जो हमें और इम्प्रूव करनी चाहिए। आप हमें कमेंट बता सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो वो चीज़ें के हिसाब से हमें लगता है कि हम इतने लॉयल हैं आपके लिए कि लॉयल्टी के साथ हम काम करते हैं। आप देखिए रोज़ाना मैसेज इतने सारे आपके पास आता है। मुझे अभी आ, मजबूरी में अपने फ़ोन को प्लेन मोड में दे आ, डालना पड़ा है अभी, उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इतने सारे मैसेज आते हैं, वो भी उसमें क्या बोलते हैं, अगर मैं उसको वाइब्रेशन में भी डालूंगा तो भन भन करेगा। मैं इसलिए रिक्वेस्ट करता हूँ कि WhatsApp पर ही आप मुझे कांटेक्ट करें, डायरेक्ट कॉल करते हैं तो हमें बड़ी परेशानी हो जाती है। उस फ्री काउंसलिंग तो हम हमेशा दे रहे हैं, उसका तो कोई पैसा लेते नहीं है। डिस्क्रिप्शन जाइए, वहाँ पर सब मिल जाएगा। चलिए आज की सेशन की शुरुआत हम करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है Exam Fee की प्रॉब्लम फिर से हो रही है, ऐसा क्यों हो रहा है, इसके लिए हम आपको यहाँ पर लेके आना चाहेंगे और आपको हम बताना चाहेंगे कि भाई ये दो तरह के स्टूडेंट हैं हमारे बीच में। एक वो स्टूडेंट है जो कि अक्टूबर 2023 में एग्जाम दे चुके हैं, जिनका जो है ना S by C, S by C T या एस बाई सी पी जैसे आ, बैक लगा हुआ है, और वो आ, अगर Exam Fee सबमिट करते हैं तो कैसे करेंगे, कब करेंगे। दूसरा वो स्टूडेंट है जो बिल्कुल फ्रेशर है, समझ रहे हैं, बिल्कुल फ्रेशर है, अभी उसको पहली बार एग्जाम देना है अप्रैल 2024 का। तो अब इन दोनों का अलग अलग कहानी है। जैसे अगर मैं इनकी बात करूं, अगर अक्टूबर वाले की बात करूं तो इनका ऐसा कहानी है कि इनका 12 जनवरी से पोर्टल ओपन हो चुका है, है ना, 12 जनवरी से पोर्टल इनका ओपन हो चुका है, तो ये दे सकते हैं। फिर भी अगर आपका कंपार्टमेंट है, बैक आया है, एस बाई सी या कोई भी दिक्कत है, अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो नोएडा हेड क्वार्टर कॉन्टैक्ट कीजिए, मैसेज कीजिए, रीजनल सेंटर को कीजिए, ठीक है, या फिर मुझे पर्सनल कॉन्टैक्ट कीजिए, तो हम एक बात उस पर जो भी होगा हम करेंगे। लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं, अभी आपने पहली बार ही एग्जाम देना है NIOS में, है ना, अभी हाल फिलहाल में आपने रजिस्ट्रेशन लिया था, तो आपके लिए थोड़ा सा समस्या बढ़ सकती है, क्योंकि NIOS की तरफ से जो लास्ट डेट NIOS ने बताया था वो 10 जनवरी था और वो हर किसी के फ़ोन में मैसेज भी गया था। ऐसा नहीं है कि जो NIOS ने डायरेक्टली इसको बंद कर दिया। और ये भी एक्सटेंडेड डेट मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये EXAM FEE पहले से ही चल रहा है, बात समझ रहे हो। ये तो 1500 रुपया एक लेट फाइन के साथ 10 जनवरी को जा रहा था। तो अब इसमें यदि आप चूक गए हैं, यानी कि इसमें आप, आप नहीं पे कर पाए, तो आप लोग मैसेज करते हैं सर कुछ भी कीजिए, कुछ जुगाड़ कीजिए, कुछ नहीं हो, समझ रहे हो, कुछ नहीं हो पाएगा। रीजन क्या है कि ये टोटली डिसाइड होता है NIOS के द्वारा, तो हम इसमें कुछ कर ही नहीं सकते हैं। हाँ, NIOS को अगर लगता है कि भाई बहुत सारे बल्क में विद्यार्थी हैं जिनका EXAM FEE नहीं हुआ है, उनको 2 दिन का समय या 1 दिन का समय फिर से दे देना चाहिए, तो मे बी पॉसिबिलिटी है कि अगर आपके डैशबोर्ड में ये सिस्टम दे दे एलिजिबिलिटी का तो हो पाएगा। अब क्या करेंगे सर, हमने टीएमए भी सबमिट कर दिया। तो देखो मैं हमेशा इसलिए बोलता था ना कि टीएमए सबमिशन से पहले EXAM FEE पे कर दो, मेरा स्टेटमेंट शुरू से यही रहता था आप लोगों को। तो अब अप्रैल के बाद ही कुछ हो पाएगा, यानी जब रिजल्ट आएगा ना अप्रैल वाले का मई 2024 में, तब जाके कुछ हो पाएगा। आप या तो ऑन डिमांड दे देना या तो आप अक्टूबर का दे देना, अब बीच में कुछ नहीं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीजें आपकी क्लियर हो गई होगी कि भाई फ्रेशर्स हैं तो क्या प्रॉब्लम है, अगर ये है तो क्या दिक्कत है। आप जितने भी लोग हैं हताश उदास मत होइए। अब जो डेट निकल गया है तो निकल गया है, नहीं हो सकता तो नहीं हो सकता। इस सच्चाई को स्वीकार कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए। कोई डिप्रेशन में जाने की जरूरत नहीं है, टेंशन में आने की जरूरत नहीं। मिस्टेक हुई है तो हुई है, अब NIOS की गलती तो है नहीं यहाँ पर। भले ही आप कहेंगे सर हमारे तक जानकारी नहीं पहुँच पाई, हम अपडेट नहीं हो पाए, ये अलग बात है, लेकिन NIOS इस बात को नहीं मानेगा ना, वो तो कहेगा हम तो मैसेज तक किए लोगों के फ़ोन में। फिर भी आप लोगों को लगता है तो आप लोग मैसेज कीजिए ना NIOS को। जब लाखों विद्यार्थी बल्क में मैसेज करेंगे तो NIOS को लगेगा ना ऐसा कि हाँ भाई फिर से 2 दिन का समय दे देना चाहिए, तो हो सकता है दे दे। तो NIOS का जो वेबसाइट है ना, उस पर जाइए, उस पर अपनी बातें लिखिए कि इस तरह की चीज़ें हैं, जितने विद्यार्थी भी आप देख पा रहे हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये वाला आज का इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल होगा, कोई घबराने वाली बात नहीं है। फिर भी अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमें WhatsApp कर सकते हैं, WhatsApp मैसेज छोड़ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई आधे घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे जब भी मैं फ्री होता हूँ मैं जरूर रिप्लाई आपको, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। मिलेंगे नए कंटेंट नए अपडेट के साथ में। और हाँ, चेक कर लो अभी भी चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है। अब इस वीडियो के बाद मैं चेक करूंगा कि मेरा जो चैनल का सब्सक्राइब और इस वीडियो का व्यू है उसमें कितना रेशियो हो जाता है। Thank you so much, wish you all the best.